Hello friends, welcome to my channel. Hopefully आप सभी अच्छे होंगे और आप लोगों की प्रिपरेशन भी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो आज फिर से मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ आई हूँ। तो आप सबसे रिक्वेस्ट होगा इस अपडेट को पूरा देखिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ कि sbi clerk prelims का कट ऑफ कितना जा सकता है हर कैटेगरी से। ऑलरेडी मैं इस पर वीडियो बना बना चुकी हूँ और स्टेट वाइज कट ऑफ मैं आपको बताई हूँ कि कट ऑफ कितना जाने वाला है। तो फिर से मैं आज बता रही हूँ, जो सबसे हाईएस्ट कट ऑफ था पिछले साल का वो दिल्ली का गया था, 83 कट ऑफ गया था दिल्ली का। और सबसे कम कट ऑफ कहाँ गया था तो telangana का। और इस बार के जो क्वेश्चन थे वो पिछले साल से इस बार जो क्वेश्चन रीजनिंग और मैथ्स के जो थे वो टफ लेवल के बनाए गए थे। आप मान के चल सकते हैं 15 से 20% क्वेश्चन जो है 15 से 20% तक टफ लेवल के बनाए गए थे। पिछले साल से इस बार क्वेश्चन था वो टफ था, इसीलिए कट ऑफ जो है वो गिरने वाला है। और दूसरी बात यह है कि सेक्शनल कट ऑफ SBI में नहीं होता है, तो इसलिए सेक्शनल कट ऑफ नहीं होता है, इसलिए ये दोनों बातें बहुत ज़्यादा मैटर करती है। सबसे पहले तो क्वेश्चन कि क्वेश्चन का लेवल कैसा था। पिछले बार क्वेश्चन जो थे वो ईजी लेवल के बनाए गए थे, इसलिए दिल्ली में जो थे वो 83 कट ऑफ गए थे। इस बार आ, बहुत ज़्यादा अगर कट ऑफ जाएगा तो 75 से लेकर हाईएस्ट कट ऑफ जो होगा 75 से लेकर 78 9 के बीच में इतना कट ऑफ रहेगा। कुछ स्टेट में, एक दो स्टेट में हो सकता है कि कट ऑफ जो हो एक दो नंबर से आगे पीछे हो जाए, लेकिन बहुत ज़्यादा कट ऑफ आपको देखने के लिए बहुत ज़्यादा हाई कट ऑफ नहीं जाएगा, इसके लिए आप निश्चिंत रहिए। अब बहुत पिछले बार जो मैं वीडियो बनाई थी sbi clerk पे, अभी दो तीन दिन पहले अपलोड की थी, उसमें बहुत सारे फ्रेंड्स ये बोल रहे थे कि आप इतना कम कट ऑफ कैसे बता रहे हैं। तो कट ऑफ बताने का मतलब ये है, बहुत सारी चीज़ें सोचनी पड़ती है, बहुत सारी चीज़ को एनालिसिस करना पड़ता है, तब मैं आती हूँ कट ऑफ बताने के लिए। आप लोग I B P S P O का prelims का कट ऑफ आप लोग देख लीजिएगा, मैं एग्जैक्ट कट ऑफ बताई थी, उतना ही कट ऑफ आया था। मेरे प्लेलिस्ट में वीडियो है, आप लोग जाकर SBI PO का आप लोग prelims का भी आप लोग देख सकते हैं। मैं मेंस का भी I B P S P O mains का भी कट ऑफ ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। बहुत सारे एनालिसिस करने के बाद मैं आती हूँ कट ऑफ बताने के लिए, या ऐसे ही हवा में नहीं आती हूँ बताने के लिए। तो आप लोग को बताने का कट ऑफ मतलब ये है कि आप लोग प्रिपरेशन मेंस का स्टार्ट कर दीजिए। मेंस का आप लोग स्टार्ट कर दीजिएगा तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट आप ही को मिलने वाला है। कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई नहीं जाने वाला है, कट ऑफ कम ही जाएगा, जितना मैं बताई हूँ उतना ही जाएगा। स्टेट वाइज भी कट ऑफ ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, आप लोग वो देख लीजिएगा। और बात करते हैं रिजल्ट की, रिजल्ट कब तक आएगा तो sbi clerk prelims का जो रिजल्ट है ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर को prelims का एग्जामिनेशन ख़त्म हो गए थे। आपका कम से कम 15 से 20 दिन आपका समय लग लग जाएगा, मतलब कि रिज़ल्ट आने में। तो मतलब कितने तारीख तक आएगा, तो पंद्रह दिसंबर तक आपका रिज़ल्ट जो है वो आ जाएगा, क्योंकि sbi clerk का जो एग्ज़ाम जब भी होता है, प्रीलिम्स का हो या मेंस का हो, रिज़ल्ट में डिले नहीं होता है, बहुत जल्द रिज़ल्ट जो है डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो मैं कट ऑफ इसीलिए दो तीन वीडियो लेकर आई हूँ ताकि आप लोग का जो भी कैंडिडेट का इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आप लोग मेंस की प्रिपरेशन में लग जाइए, क्योंकि रिज़ल्ट आने के बाद आपको ज़्यादा समय मेंस के लिए मिलता नहीं है देन इंटरव्यू के लिए। तो आप लोग प्रिपरेशन जम के कीजिए। जो भी फ्रेंड्स का इतना कट ऑफ आया है, मतलब जो भी एक्यूरेसी के साथ इतना बनाया है, तो वो बिल्कुल सही रास्ते पर है। आप लोग मेंस की प्रिपरेशन में लग जाइए। Thank you so much.